Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में हम CONTINENTAL DRIFT THEORY के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन एक बार हम फिर से कंप्लीट करेंगे इसको। आप चाहो तो पहले वाला भी पढ़ सकते हो या फिर यहाँ से भी पढ़ सकते हो, यहाँ पे भी आपको कंप्लीट ही मिलेगा। ओके, स्टार्ट करते हैं हम इस चैप्टर को। तो चैप्टर का नाम देख के ही पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं ये रिलेटेड किससे है, कॉन्टिनेंट के ड्रिफ्टिंग से रिलेटेड है। कॉन्टिनेंट के ड्रिफ्टिंग एंड ड्रिफ्टिंग से मतलब कॉन्टिनेंट में क्या हुआ है, ड्रिफ्टिंग हुआ है। ओके, और उस पर थ्योरी दी गई, थ्योरी दे दी गई है। ये जो थ्योरी दी गई है वो किसके द्वारा दी गई है, अल्फ्रेड वेगनर के द्वारा। ठीक है, 1912 में ही propounded this theory in 1912। और अब बात आती है कि क्या CONTINENTAL DRIFT THEORY के बारे में और किसी ने सोचा होगा, या फिर कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट करते हैं, ठीक है, ये बात किसी के दिमाग में आई होगी? तो हाँ, ऐसे दो लोग हैं जो जाने पहचाने हैं, मतलब जिनका नाम काफ़ी फेमस है। हो सकता है किसी और ने सोचा होगा लेकिन उसकी उतनी पहचान नहीं होगी या फिर वो उतना फेमस नहीं होगा तो वो सामने नहीं आ पाया। तो पहली बात करते हैं हम एंटोनियो स्नाइडर की, 1858। इनका कहना था, ये क्या थे, ये एक अमेरिकन जियोलॉजिस्ट थे और इनका ये कहना था कि जो अमेरिका है और अफ्रीका और यूरोप, ये क्या है, ये कभी कनेक्टेड हुए कर, हुआ करते होंगे। ठीक है, मतलब ये हमारा हो गया ग्लोब और इसमें इधर हो गया ये हमारा अमेरिकाज हो गया दो, और ये हमारा क्या हो गया यूरोप हो गया, और ये क्या हो गया अफ्रीका हो गया। ठीक है, ये क्या है, कनेक्टेड है, बन गया ऐसा। ये क्या है, कभी कनेक्टेड रहे होंगे, ऐसा कहना था अंटोनियो स्नाइडर का 1858 में। लेकिन ये चीज़ उतनी क्लियरली सामने नहीं आई, या फिर हो सकता है कि उनके पास कोई प्रूफ नहीं होगा इसका, वो इसको साबित नहीं कर पाए, इसलिए उतना ये चला नहीं या फिर ये बात उतनी सामने आई नहीं। ठीक है, उसके बाद आते हैं एफ बी टेलर 1886। इन्होंने नाम दिया CONTINENTAL DRIFT, लेकिन थ्योरी नहीं दी इन्होंने। ओके, इनके मन में भी ऐसा कुछ आया होगा कि जो कॉन्टिनेंट्स हमारे हैं वो कभी एक साथ जुड़े हुए रहे होंगे या फिर एक सिंगल लैंडमास कभी हुआ करता होगा, जो अब क्या है ड्रिफ्ट होकर के इतने सारे कॉन्टिनेंट्स में बन गया है। अब आते हैं नाइनटीन हंड्रेड ट्वेल्व में कौन, अल्फ्रेड वेगनर, जिन्होंने ये CONTINENTAL DRIFT THEORY दी, हु प्रोपाउंडेड दिस थ्योरी। और इन्होंने दो चीज़ देखी थी, ठीक है, एक तो कि ये मेट्रोलॉजिस्ट थे, तो इनका तो काम ही होता है, जो मेट्रोलॉजिस्ट हमारे हैं, जो जियोलॉजिस्ट हैं, उनका काम ही होता है कि चीज़ों को वो देखते हैं, परखते हैं और उनके उस चीज़ के बेसिस पे अगर इनको कुछ लगता है कि हाँ ऐसा हुआ होगा या फिर ऐसी चीज़ें हुई होंगी तो कोई थ्योरी दे देते हैं। ठीक है, तो इनको एक चीज़ मिली किरूना, किरोना में, सॉरी किरूना, ठीक है, किरून, किरूना जो कि कहाँ है, स्वीडन में है, और वहाँ पे इनको कोल का प्रेजेंस दिखा। तो अब कोल का प्रेजेंस स्वीडन में, पहले तो जाकर के आप चेक करो कि स्वीडन कहाँ पे है। ठीक है, आप मैप में देखो कि स्वीडन कहाँ पे है। बस आपको एक चीज़ याद रखना है, नहीं देखने का मन है तो यहीं पे आप समझ लो।
कि ये मान लो हमारा इक्वेटर है, तो इक्वेटर से काफ़ी दूर हमारा क्या है, स्वीडन है। तो इक्वेटर से काफ़ी दूर है, मतलब इतना दूर जहाँ पे सनलाइट उतनी अच्छी नहीं पहुँच पाती है, ठीक है। और कोल का प्रेजेंस, कोल का EVIDENCE हमें वहीं मिल सकता है जहाँ पे सनलाइट अच्छी आती हो, क्योंकि जो हमारे पौधे हैं, अच्छा कोल बनता कैसे है, देखो जो हमारे प्लांट्स हैं, ठीक है, वो कभी डिस्ट्रक्शन हुआ तो बहुत सारे पेड़ पौधे जो है वो क्या हुए, सेडिमेंट्स के अंदर नीचे दबते गए और फिर बहुत सालों बाद क्या हुआ, उनका फॉर्मेशन हो गया कोल में, ठीक है। तो अब ये पेड़ पौधे कहाँ आए, कहाँ पे रहेंगे, बहुत सारे पेड़ पौधे हमें कहाँ देखने को मिलेंगे, जहाँ पे सनलाइट अच्छे से पहुँचेगी, ठीक है। स्वीडन में तो उतनी अच्छी सनलाइट जाती नहीं, तो उतने पेड़ पौधे कहाँ से आए होंगे, और अगर पेड़ पौधे उतने होंगे ही नहीं तो फिर कोल का फॉर्मेशन कैसे हो सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन है। लेकिन फिर भी हमें अगर EVIDENCE मिले हैं तो कुछ तो हुआ होगा, तभी तो कोल का फॉर्मेशन यहाँ पे हुआ है। तो सिंपल सी बात उनको लगता है कि हो सकता है कि जो स्वीडन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है आज, जो प्रेजेंट डे स्वीडन है हमारा, वो कभी ट्रॉपिकल रीजन में हुआ करता होगा, ठीक है, वो कभी इक्वेटर के आसपास हुआ करता होगा, तभी वहाँ पे क्या है, कोल का प्रेजेंस है। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि इधर पोलर एरियाज में या फिर जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड वाला एरिया है उधर छोड़ के वो कहीं सनलाइट वाले एरिया में रहा होगा, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो इनको EVIDENCE मिलता है वो ग्लेशियल मार्क्स का EVIDENCE मिलता है ट्रॉपिकल लैंड में, जो कि बहुत जाना पहचाना हमारा जगह है, छोटा नागपुर प्लेट्यू। यहाँ पे इनको ग्लेशियल मार्क्स देखने को मिलते हैं। जैसे ये हमारा हो गया सरफेस, अर्थ का सरफेस हुआ, और यहाँ पे बड़े से ग्लेशियर्स हैं। तो अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो ग्लेशियर्स हमारे पिघलेंगे, और पिघलेंगे तो ये इधर से ऐसे जाएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, इरोजन होगा। तो इरोज, इरोडेड, इरोडेड हमें क्या मिलेंगे, मार्क्स देखने को मिलेंगे। तो वो इरोडेड जो हमारे ग्लेशियल मार्क्स हैं वो छोटा नागपुर में कैसे मिले? अब छोटा नागपुर प्लेट्यू का जो रीजन है, जो एरिया है, वहाँ पे टेम्परेचर तो हाई होगा, तो वहाँ पे ग्लेशियर्स कैसे बन गए, ये क्वेश्चन आया उनके दिमाग में। तब उन्हें लगा कि हो सकता है कि आज जो हमें इंडिया देखने को मिलता है इधर, ठीक है, जो छोटा नागपुर प्लेट्यू हमें यहाँ मिल रहा है, हो सकता है वो इंडिया यहाँ रहा ही ना हो, वो हो सकता है वो ऐसे पार्ट में रहा हो जहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा हो, जहाँ पे कोल्ड होगा, जहाँ पे ग्लेशियर का फॉर्मेशन ईजिली हो सकता होगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं तो ऐसे जगह पे रहा होगा, या फिर ऐसा हो सकता है, हाँ मतलब सही है, ठीक है, यही कि ग्लेशियर्स मतलब जहाँ पे फॉर्म हो सकते हैं वैसे रीजन में रहा होगा, ठीक है, इतना ही समझने की ज़रूरत है, ज़्यादा यहाँ पे जानने की ज़रूरत नहीं है। तो इन दो चीज़ों से सीधा सीधा क्या समझ में आ रहा है कि जो आज के कॉन्टिनेंट्स हमें यहाँ देखने को मिल रहे हैं, जो हमारे कंट्रीज हैं जो हमें आज देखने को मिल रहे हैं, वो यहाँ थे ही नहीं, वो कहीं और थे। अब ऐसा नहीं है कि ग्लोब से बाहर रहे होंगे, नहीं, इधर ही थे, लेकिन हो सकता है आज जो यहाँ है वो कभी यहाँ रहा होगा, जो आज यहाँ है वो कभी इधर रहा होगा, ठीक है, ऐसा कुछ। अब हम आगे बढ़ते हैं, इनकी जो थ्योरी है वो क्या कहती है। अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी, Around 215 million years ago there was a single landmass और super continent known as Pangaea. ठीक है, एक पेंजिया हुआ करता था जिसको हम सुपर कॉन्टिनेंट भी बोलते हैं, मेगा लैंडमास बोलते हैं, मतलब फुली क्या है ये लैंडमास है। ठीक है, पैन मतलब ही होता है इंटायर और जिया मतलब लैंड, अर्थ, तो <clears throat> ये क्या हो गया, इंटायर लैंड हो गया, पूरा का पूरा सिर्फ क्या है, लैंड ही है ये। तो मेगा लैंडमास पेंजिया हुआ करता था और ये सराउंडेड था पैंथालासा से जो कि एक मेगा ओशन था। बस यही दो चीज़ हुआ करती थी अराउंड, ठीक है, तो मतलब काफ़ी पहले यही हुआ करता था। तो अराउंड 250 मिलियन ईयर्स अगो हुआ क्या एग्जैक्टली, ये टूटना शुरू हुआ। ठीक है, 250 ईयर्स से पहले क्या था, ऐसा कुछ हुआ करता था, और 250 मिलियन ईयर्स से क्या हुआ, ये शुरू हुआ टूटना। ठीक है, तो ये दो पार्ट में बटा, एक तो लॉरेशिया और दूसरा गोंडवाना लैंड, बीच में एक बना सी जिसका नाम था टेथिस सी, नाम दिया गया ये। ठीक है, लॉरेशिया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गया टूट करके, ठीक है, और ये सदर्न हेमिस्फीयर में। ओके, अब इनका further further rifting and drifting होता है। फोर्सेस, जिनकी फोर्सेस की, जिस फोर्स की वो बात करेंगे, हमारे जो अल्फ्रेड वेगनर हैं, जिन फोर्सेस की बात करेंगे कि हाँ ये ये फोर्स लगे तब जा करके ये टूट गया, ठीक है, ये कॉन्टिनेंट की हमारी रिफ्टिंग एंड ड्रिफ्टिंग हो गई, तो उन फोर्सेस के बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो बस आपको ये याद रखना है कि आ, कभी ऐसा टाइम था कि एक सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था, मेगा लैंडमास हुआ करता था नोन एज पेंजिया, और एक मेगा ओशन हुआ करता था पैंथालासा। अराउंड 250 मिलियन ईयर्स वो क्या हुआ, ये टूटना शुरू हुआ और दो पार्ट में बटा, लॉरेशिया जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बना और गोंडवाना लैंड जो कि सदर्न हेमिस्फीयर में, और बीच में एक बना टेथिस। ओके, इनका फर्दर जब रिफ्टिंग एंड ड्रिफ्टिंग हुआ तब क्या हुआ, तब जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लॉरेशिया था वो दो भाग में बटा, एक तो यूरेशिया, यूरोप और एशिया, और एक नॉर्थ अमेरिका। ठीक है, जो सदर्न में हमारा क्या था, गोंडवाना लैंड था, वो देखो कितने पार्ट्स में बटा, एक तो इंडिया, एक ऑस्ट्रेलिया, एक अंटार्कटिका, एक साउथ अमेरिका, और इधर एक क्या है, इधर हमारा अफ्रीका। ठीक है, ये इतने पार्ट्स में बट गया। ये आपको नाम याद रखना है, इसमें पांच नाम है और इसमें दो है। ठीक है, अब फर्दर जब रिफ्टिंग एंड ड्रिफ्टिंग हुई तो आज का जो पोजीशन है हमें वो देखने को मिलता है। ठीक है, ये सारे कॉन्टिनेंट्स हमें देखने को मिलते हैं, बट आज का जो फर्दर पोजीशन है वो इससे काफ़ी चेंज है। और ऐसा माना भी जाता है कि ये प्रोसेस जो है रिफ्टिंग एंड ड्रिफ्टिंग की कंटिन्यू है और वो होते रहेगी, और हो सकता है कि आगे जा कर के बहुत सालों बाद अभी जो हमें देखने को मिल रहा है वर्ल्ड मैप में, जो हमें मैप देखने को मिल रहा है, जो हमारे प्रेजेंट डे कॉन्टिनेंट्स हैं, वो हो सकता है आगे चल करके उनका जो जगह है वो बदल जाए, वो कहीं और जाए या फिर उनमें भी और रिफ्टिंग एंड ड्रिफ्टिंग हो जाए। ठीक है, तो ऐसा माना जाता है।
इनकी थ्योरी तो हमने पढ़ ली, अब थ्योरी को सपोर्ट करने के लिए एविडेंसेस देना बहुत ज़रूरी है, वरना थ्योरी किसी काम की होती नहीं है। तो इन्होंने भी कुछ थ्योरीज रखी, जिसमें पहला थ्योरी है jigsaw fit का, ठीक है। jigsaw fit theory में सिंपल सी चीज़ है कि जो हमारे क्या है कोस्ट लाइन्स हैं, ठीक है, कोस्ट लाइन्स क्या है, एक दूसरे से मैच करते हैं, एक दूसरे में फिट हो जाते हैं। ऐसी कोई, ऐसा कोई एविडेंस इन्होंने दिया जिसका नाम रखा इन्होंने jigsaw fit, ठीक है। जैसे कि आप ये जो बल्ज ऑफ ब्राजील है और जो गल्फ ऑफ गिनिया है उसको आप फिट करके देखो, अफ्रीका में ये है और ये कहाँ है, साउथ अमेरिका में है, साउथ अमेरिका में, हाँ ठीक है। तो जब हम इसको फिट करते हैं तो एक दूसरे में ये क्या होते हैं, अच्छे से ज्वाइंट हो जाते हैं। तो इससे हमें ये पता चलता है, इस, इससे ये बताना चाहते हैं कि ये कभी तो ज्वाइंट रहे होंगे और बाद में ये अलग हो गए, बीच में सी आ गया, ठीक है, तो वो बात अलग है, लेकिन कभी ये ज्वाइंट रहे होंगे तभी ये क्या होते हैं, मैप में ऐसे हम देखें तो फिट हो जाते हैं, ठीक है। तो coast line along South America and Africa, ये वाला एग्जाम्पल मैंने दिया। उसके अलावा और भी कॉन्टिनेंट्स हैं, और भी कॉन्टिनेंट्स के कोस्ट लाइन्स हैं, मार्जिन्स हैं, जो कि क्या होते हैं, एक दूसरे के साथ फिट होते हैं, जैसे कि इंडिया, मेडागास्कर, अफ्रीका, ठीक है। इन तीनों को अगर आप मिला करके देखो इनके मार्जिन को, तो ये भी आपको दिखेंगे कि हाँ ज्वाइन हो सकते हैं, इनको हम ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसा है ना कि ऐसे ये कागज़ है, ठीक है, तो इसको फाड़ करके देखो, हमने इसको ऐसे फाड़ दिया, ठीक है, तो फाड़ दिया और बीच में हम इसको मान लो, ठीक है, ये पानी है, ठीक है, और दो कागज़ के टुकड़े हमने ऐसे रख दिए, तो ये क्या हुआ, दोनों कागज़ के टुकड़े हमने फाड़े थे और रख दिए, तो बीच में ये पानी आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि क्या है, ये हमारे कॉन्टिनेंट्स रहे होंगे और इनके जो ये मार्जिन्स हैं, जो ये कोस्ट लाइन है, वो एक दूसरे से अटैच्ड हो सकते हैं, ऐसा इनका कहना है jigsaw fit evidence के द्वारा, ओके। और जो मैंने यहाँ पे नाम बताए हैं कॉन्टिनेंट्स के या फिर कंट्रीज़ के, वो आपको याद रखना है। आगे हमारे पास है जो अगला एविडेंस इन्होंने दिया वो है rocks of same age across the ocean, ठीक है। ओशन के अक्रॉस एक ही एज के रॉक्स मिले हैं, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स भी समटाइम्स सेम होती है, बहुत सारे ऐसे भी मिले हैं। तो उन रॉक्स का अगर हमको याद रखना है तो हम याद रख सकते हैं साउथ अमेरिका और अफ्रीका में जो हमें रॉक्स मिली हैं, जो अक्रॉस द ocean rocks में मिली हैं, उनके जो एज है वो सेम है, ठीक है। उसके अलावा ईस्टर्न यूएसए, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका वाला पार्ट हमारा ये हो गया, तो ये ईस्टर्न यूएसए है और ये वेस्टर्न यूरोप है, तो ये जो हमें एज मिले हैं वो भी सेम एज ग्रुप के मिले हैं, ठीक है, इनका भी जो कैरेक्टरिस्टिक है वो भी मैच हो जाता है। तो रॉक्स ऑफ सेम एज, ये एक इन्होंने एविडेंस दे दिया इसके सपोर्ट में। उसके अलावा है fossil fuels, fossil deposits, Mesosaurus और ग्लोसोपेट्रिस, ये दो चीज़ें हैं। ये हमारा क्या है, एक एनिमल है बोल सकते हैं, और ये क्या है, एक प्लांट है, ठीक है।
ये एक फ्रेश वाटर रेप्टाइल है। फ्रेश वाटर मतलब जो कि OCEAN में तो हो नहीं सकता क्योंकि उसका पानी खारा होता है, इसको तो कोई लेक या फिर मतलब फ्रेश वाटर में ही होना चाहिए। तो ये हमें मिलता है, इसकी जो फॉसिल्स मिलती हैं वो साउथ अमेरिका और अफ्रीका में मिलती हैं, ठीक है। ये रहा हमारा साउथ अमेरिका और अफ्रीका। साउथ अमेरिका में मानो हमें यहाँ पे मेसोसोरस मिला, ओके, एग्जैक्ट मैं लोकेशन नहीं बता रही हूँ, बस एक बता रही हूँ, ठीक है, कि हाँ ऐसा हो सकता है अगर कि मेसोसोरस यहाँ मिला और मेसोसोरस का फॉसिल यहाँ भी मिला, तो ये पॉसिबल कैसे है कि ये दोनों जगह मेसोसोरस का फॉसिल मिल रहा है हमें? हो सकता है कि ये, क्योंकि तैर के तो गया नहीं होगा, ठीक है, जा नहीं सकता है अगर यहाँ पे ये चीज़ें हैं तो, ये रेप्टाइल अगर यहाँ पे रहता है तो बीच में क्योंकि OCEAN है तो कभी ना कभी ये एक दूसरे से कनेक्टेड रहे होंगे, ऐसा बताया जा रहा है इस EVIDENCE के द्वारा, इस फॉसिल के द्वारा, ठीक है। तो मेसोसोरस एक फ्रेश वाटर रेप्टाइल है, आप इसका एग्जाम्पल दे सकते हो कि इसके फॉसिल्स हमें कहाँ मिले हैं, साउथ अमेरिका और अफ्रीका में मिले हैं, जिससे हमें पता चलता है कि हाँ हो सकता है कि कॉन्टिनेंट की ड्रिफ्टिंग हुई है। उसके अलावा ग्लोसोपेट्रिस, ये तो प्लांट है, हो सकता है मान लो एनिमल चला गया हो लेकिन प्लांट तो नहीं जा सकता है, तो इसके फॉसिल्स हमें कहाँ कहाँ मिले हैं, Africa, India, South America, Antarctica और ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तो ये है ना कि मेसोसोरस के अगर फॉसिल्स मिले तो ऐसे मिले, अगर इसके ग्लोसोपेट्रिस है तो ये फॉसिल यहाँ ऐसे मिलते गए मिलते गए ऐसे मिल रहे हैं, ठीक है। तो अगर ऐसा है तो कभी ना कभी ये कॉन्टिनेंट्स क्या है, साथ में रहे होंगे, ज्वाइन टुगेदर होंगे, ठीक है। They were once connected with each other, तभी ये क्या है, मिल रहे हैं हमें। उसके बाद हमारे पास है PLACER DEPOSITS। ये सेम क्या है, JIGSAW FIT वाला ही है, ठीक है। इसमें आपको देखने को मिलेगा कि जो गोल्ड है वो हमें एक तो रॉक से मिलते हैं, जो रॉक्स होती हैं हमें रॉक्स की वेंस से मिलते हैं, ठीक है। तो ये हमें कहाँ मिला है, अब western of sorry west African coast of Ghana या फिर western African coast of Ghana. तो वेस्टर्न अफ्रीकन ये है, इधर इधर का पार्ट हो गया हमारा, ठीक है, और यही है अफ्रीका और ये हमारा साउथ अमेरिका हो गया। और जो गोल्ड बियरिंग रॉक्स हमें वो हमें ब्राज़ील में मिलते हैं, ठीक है। तो अगर ये हमारा घाना है या फिर इधर पता नहीं किधर है, मुझे खुद याद नहीं है, मैं खुद भूल गई, लेकिन ये ब्राज़ील वाला पार्ट हो गया, ठीक है। तो अगर ये ब्राज़ील वाला पार्ट है और घाना तो इधर ही होना चाहिए। तो यहाँ पे मान लो कि गोल्ड बियरिंग रॉक्स है जो कि मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है कि गोल्ड बियरिंग रॉक्स कहाँ है, ब्राज़ील में हमें मिले हैं। और PLACER DEPOSITS हमें कहाँ मिले हैं, घाना में भी मिले हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कोई गोल्ड बियरिंग रॉक है ही नहीं, तो फिर यहाँ पे जो डिपॉजिट्स हैं गोल्ड की वो आई कहाँ से? यहाँ पे मतलब कोई सोर्स तो होना चाहिए ना गोल्ड आने का, तो कोई सोर्स ही नहीं है, लेकिन हमें गोल्ड मिल रहा है। इसका मतलब कि ये कभी कनेक्टेड रहे होंगे तभी यहाँ से जो है ऐसे, अ, कोई सोर्स रहा होगा, जैसे कि अमेजन रिवर इधर ही से आती है, तो क्या है वो बह करके जो है सोना जो गोल्ड है वो इधर आया होगा, ठीक है। जब कनेक्टेड होंगे तब ऐसे चल रहा होगा, ऐसा कुछ चल रहा होगा, तभी क्या है अभी हमें मिलते हैं कि इधर हमारा क्या है सोर्स नहीं है, जो गोल्ड बियरिंग रॉक्स है वो नहीं है प्रेजेंट और इधर है, ठीक है, लेकिन गोल्ड मिलता है दोनों जगह पे। तो ये चीज़ भी दिखाती है कि कहीं ना कहीं continental की ड्रिफ्टिंग हुई है।
ठीक है, PLACER DEPOSITS भी हमें दे दिया गया EVIDENCE के रूप में। उसके बाद है behaviour of animals. African lion जो कि इंडिया में पाए जाते हैं, वो इवोल्यूट, इवोल्यूशन हुआ उनका एज अ एशियाटिक लायन, तो वो हमें गिर नेशनल पार्क में देखने को मिलते हैं। और जो गिर नेशनल पार्क है वो कहीं ना कहीं कनेक्टेड था किससे, अफ्रीका से। जब अफ्रीका और इंडिया कनेक्टेड रहे होंगे तब वो उसका जो जैसा वो जगह है वो अच्छा है अफ्रीकन लायन के लिए, ठीक है, वहाँ पे लायन एग्जिस्ट करते हैं और वही एक पार्ट है जहाँ पे लायन एग्जिस्ट करते हैं इंडिया के। तो अब समझ में ये चीज़ नहीं आती कि बाकी के पार्ट्स में क्यों नहीं है, ठीक है, और ये लायन बाकी की जगह पे क्यों नहीं है, अफ्रीका के लायन इंडिया में कैसे पहुँच गए, बात है सोचने वाली बात है। तो यहाँ से भी ये मतलब बताने की कोशिश करते हैं कि हाँ ये भी एक EVIDENCE है, मान लो कि इंडिया और अफ्रीका भी कनेक्टेड रहे होंगे तभी ये लायंस हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक और है BHAVIOUR OF ANIMALS में लेमिंग्स की बात की गई है, ठीक है। तो लोमिंग्स, लेमिंग्स क्या होते हैं, एक रोडेंट्स होते हैं, चूहा टाइप होते हैं, चूहा ही होते हैं ये। तो यूरेशिया और नॉर्थ अमेरिका में ये देखने को मिलते हैं। देखो होता ही है कि जब भी फूड की अवेलेबिलिटी नहीं होती है, अ, इनको खाना चाहिए होता है लेकिन खाना नहीं होता है, कम हो जाता है, ठीक है, और या फिर कुछ भी मतलब ऐसा कोई रीज़न हो जिसकी वजह से इन्हें भागना पड़े, तो ये क्या करते हैं, ये वेस्टवर्ड मूव करते हैं, ठीक है, वेस्ट में जाते हैं। तो हम जानते हैं कि ये हमारा वेस्ट वाला रीजन हो गया, ये पानी हमारा अटलांटिक OCEAN है, ठीक है। तो जब यूरोप से इधर ट्रैवल करेंगे तो ये कहाँ जाएँगे, यूरोप से इनका वेस्टवर्ड ही ट्रैवलिंग होता है, ठीक है। अलग-अलग जगह पे ये अलग-अलग डायरेक्शन में मूव करते हैं। मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ कि यूरोप में ये किधर मूव करते हैं, तो यूरोप में ये मूव करते हैं वेस्ट की तरफ, और वेस्ट की तरफ क्या है, OCEAN है, और ये सारे OCEAN में गिरते जाते हैं, तो ऐसा होता है, ठीक है। तो अब यहाँ से बताने की कोशिश करते हैं अल्फ्रेड वेगनर कि ये जो कॉन्टिनेंट है नॉर्थ अमेरिका, ये अफ-, यूरोप से क्या रहा होगा, कनेक्टेड रहा होगा, और ये रोडेंट्स जो है आराम से इधर आ सकते थे, आ जाते थे, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, ड्रिफ्टिंग की वजह से यहाँ पे पानी भर गया और ये जो रोडेंट्स हैं वो अब OCEAN में गिरते चले जाते हैं, और इनको अभी तक लगता है ऐसा कि कॉन्टिनेंट्स आज भी क्या है, एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, लेकिन ऐसा है नहीं, ठीक है। तो ये EVIDENCE भी सपोर्ट में देते हैं कौन, Alfred Wegener, continental drift theory के लिए। अब इसमें बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी हैं, ये जो मैंने आपको अभी EVIDENCES दिए उनके क्रिटिसिज्म भी निकल करके आए हैं, इन सबको क्रिटिसाइज़ किया जाएगा। और जो फोर्सेस हमने, मैंने कहा कि CONTINENTAL DRIFT THEORY जब हो रहा, सॉरी थ्योरी नहीं, जब कॉन्टिनेंट की ड्रिफ्टिंग हो रही थी तो उसमें उन्होंने कुछ फोर्सेस के नाम भी बताए कि हाँ ये फोर्स लग रहा था तब जाके कॉन्टिनेंट हमारे एक जगह से दूसरी जगह उन-, वो ट्रैवल कर चुके हैं, ठीक है, या फिर मूवमेंट हुआ है उनका, ठीक है, ट्रैवलिंग नहीं बोल सकते हैं, मूवमेंट बोल सकते हैं कि हमारे जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो एक जगह से दूसरी जगह मूव किए हैं, तो उसके पीछे कोई फोर्सेस हैं। तो उन दोनों के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा, और अगर कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो, या फिर कहीं भी लगे कि हाँ मैंने कुछ गलत बोला है, तो वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उसको इम्प्रूव कर लूँगी, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको समझ में आया होगा और आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please don't forget to like, comment, share and subscribe.